Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 पर मैं डॉक्टर मीनाक्षी राठी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज है हमारी पहली क्लास, तो फॉर्मली आज हम अपने क्लासेस का एक शुरुआत कर रहे हैं। शुरुआत entomology से कर रहे हैं क्योंकि जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग आप अभी प्रतिभा मैम के साथ ऑलरेडी पढ़ रहे हैं। उसके बाद ये साइकिल में चलेगा ताकि आपके कोई भी सब्जेक्ट्स, क्योंकि आपके वीक रह जाते हैं अक्सर, पैथोलॉजी है, entomology है, जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग है, बायोटेक्नोलॉजी है, बहुत डर भी लगता है आपको इनसे। तो ये जो सब्जेक्ट्स हैं इनकी चेन जो है आपकी कभी छूटेगी नहीं एंड ये साइकिलिकल ऑर्डर में जो है हमेशा चलते रहेंगे। So 1 hour more to your extra preparation. रोज हम यहाँ पर मंडे टू सैटरडे मिलेंगे 3 बजे। Very very good afternoon Supriya, Shubham, Anubhav and Kushagra, nice name, Priyanka Chaudhary, very very good afternoon everyone and well on time, बहुत अच्छा टाइम से हैं आप सभी लोग। जी जी जी, very good afternoon Shahid. So entomology से शुरुआत कर रहे हैं तो आज हमारी पहली क्लास है, इंट्रोडक्टरी क्लास है। और भाई मैं इंट्रोडक्टरी क्लास जो है बहुत ही सिंपल, बहुत ही, बहुत ही बेसिक रखती हूँ ताकि बच्चे उस सब्जेक्ट से डर ना जाएं। जी very very good afternoon Shabnam and Sangamesh ji. चलो जी, very very good afternoon Aakriti, Aditi, आप लोगों का भी स्वागत है, है ना। दोनों होंगे। फर्स्ट 15 मिनट्स हम कुछ कंसेप्ट्स पढ़ेंगे and then next 15 to 20 minutes हम उसी से रिलेटेड जो हमने पढ़ा है उसी से रिलेटेड एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे। तो दोनों साइड बाय साइड चलेंगे। तो एक बार रिवीजन भी जो है एमसीक्यूज फॉर्म में हो जाएगा और कंसेप्ट भी जो है हम पढ़ पाएंगे। Very very good afternoon Govind, Muskan, Surjeet, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का सेशन में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड, शुरू करते हैं। तो बच्चों, जो भी बच्चे हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं, जो अड्डा 24/7 एप्लीकेशन के बारे में नहीं जानते, इसका लिंक जो है आपका चैट बॉक्स में भी गिवन है। इस लिंक पर क्लिक करके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में बहुत सारे फीचर्स हैं जैसे कि job alerts, power capsule and subject wise quiz. Major portion है कि इसमें आपको रोज सब्जेक्ट वाइज क्विज मिलती है और रोज जब आप सब्जेक्ट वाइज क्विज करेंगे तो एट लास्ट आपके पास एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बैंक जो है इकट्ठा हो जाएगा। क्वेश्चंस दोनों लैंग्वेज में रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश, चिंता मत कीजिए। Very very good afternoon Shivangi and Riya. So do download this application. This will be very very helpful for all the job notifications and subject wise quiz. साथ ही साथ जो भी आपके पेड बैचेस होते हैं उन पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको एप्लीकेशन पर मिलता है जब आप यूज कॉइन्स पर टिक लगा देते हैं।
अगर पहली बार हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो agriculture adda247 को सब्सक्राइब जरूर करें and press the bell icon also, ताकि जो भी आपकी क्लासेस हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। और 3 बजे वाली क्लास का स्पेशली नोटिफिकेशन आपको जो है वो मिलना चाहिए, तो बेल, बेल आइकन को जो है ज़रूर दबाना है। Very very good afternoon Shivangi, Mahesh and, uh, Shahzad. चलिए good afternoon, good afternoon Anurag. तो let's start with the entomology. Entomology में हम इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, इसलिए हम इसे स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स कहते हैं, है ना। ये एक ग्रीक वर्ड है और, अ, पहला क्वेश्चन जो है हमारे एग्जाम से यही बन जाता है, अ, this word is from the Latin word, Greek word, है ना। तो हमेशा याद रखिएगा entomology जो है एक ग्रीक वर्ड है, ईजी, है ना। Entomology हम ईजी बना देंगे, तो EG is for E for entomology, G for G for Greek, G for Greek बोल रही थी मैं, है ना। तो ईजी से याद रखना है कि जो entomology है वो एक ग्रीक वर्ड है। इतने दिन कहाँ थी मैं, ये अच्छा क्वेश्चन है। तो जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं कि एक साल पहले भी मैं अड्डा 24/7 के प्लेटफॉर्म पर जेनेटिक्स, प्लांट ब्रीडिंग और entomology पढ़ा रही थी। आ, पिछले एक साल से मैं आप लोगों की क्लासेस नहीं ले पा रही थी because, uh, my baby needed me at that time. तो मैं एक साल से आपकी, uh, कंटेंट टीम के साथ जो है काम कर रही थी, सो that, uh, वो भी जो है, uh, एक फंक्शन है हमारी यूनिट का, तो उसमें मैं थोड़ा बहुत घर से काम कर रही थी, कम क्लासेस ले रही थी, इसलिए आप लोगों से ज़्यादा मिल नहीं पा रही थी। And now, uh, my baby has started going to the school. कल उसका पहला दिन था स्कूल का और उसने पेंटिंग भी बनाई है कल, वो मैं आपको क्लास के एंड में दिखाऊंगी उसकी पेंटिंग, ठीक है। और, uh, अब वो स्कूल जाने लगा है तो I have enough time, so I have resumed my classes. अपनी क्लासेस जो है मैंने रिज्यूम की है। रेगुलर क्लासेस आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। First day of our YouTube class, आज हमारी यूट्यूब क्लास का पहला दिन है जहां पर हम entomology को शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। इतना इंट्रोडक्शन काफ़ी है, और जो नहीं जानते उनको फिर से बता देते हैं। मेरा नाम है doctor Meenakshi Rathi. I have done P H D in genetics and plant breeding from Chaudhary Charan Singh Haryana agricultural university. Ji very very good afternoon Anand Kumar, आपका भी जो है सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो entomology शब्द है ये दो शब्दों से बना हुआ है, एंटोमॉन एंड लोगस। एंटोमॉन का मतलब होता है इंसेक्ट एंड लोगस का मतलब होता है स्टडी, यानी कि जहां हम इंसेक्ट्स की स्टडी करते हैं उसे हम entomology कहते हैं। Entomology जो है जी, मेरा बच्चा 2.5 साल से ऊपर का हो गया है, जून में 3 साल का हो जाएगा। So he, he, he has started going to the play school, वो प्ले स्कूल में जाना उसने शुरू कर दिया है।
जी, हम बैच में भी मिलेंगे, ibps afo के बैच में भी मिलेंगे, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। सो, ये जो entomology है ये काफ़ी वास्ट सब्जेक्ट है, काफ़ी बड़ा सब्जेक्ट है। और बड़ा इसलिए है कि आप देखते हैं ना धरती पर इंसेक्ट कितने ज़्यादा हैं, है ना। तो इतने ज़्यादा इंसेक्ट हैं तो ऑफकोर्स इनकी स्टडी भी डिफ़िकल्ट होगी। बहुत सारे इंसेक्ट, बहुत सारे ऑर्डर्स, बहुत सारी क्लासेस हमें पढ़ने पड़ेंगे। बट यहाँ पर हम पूरी entomology नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर इन द सेंस पूरी entomology एग्रीकल्चर में हमें पढ़नी ही नहीं होती है। तो ओफो, हट जाओ भैया, हमें आपकी ज़रूरत नहीं है। <laughs> तो ये कह रहा है भाई मैं तो यहीं रहने वाला हूँ, ये नहीं मूव हो रहा है। बट एनीवे, तो यहाँ पर हम जो पढ़ने वाले हैं वो एग्रीकल्चरल entomology पढ़ने वाले हैं। Very very good afternoon Anuj. Agricultural entomology यानी कि वो इंसेक्ट्स, वो पेस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे जो एग्रीकल्चरल क्रॉप्स पर या फील्ड में या फिर स्टोरेज के टाइम पर उन पर अटैक करते हैं और हमारी फसल को बर्बाद करते हैं। यानी कि जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्रीकल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, हम सिर्फ उतनी ही entomology पढ़ने वाले हैं। तो हम सारे क्लासेस, सारे ऑर्डर्स नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ उन्हीं को पढ़ेंगे जो हमारे मतलब के हैं, जो बीएससी एग्रीकल्चर में हमें पढ़ाया गया था, जिसको हम थोड़ा-थोड़ा भूल भी गए हैं, ठीक है। सिलेबस, सिलेबस आपका जो है, जितना भी आपने ग्रेजुएशन में entomology पढ़ा है वो पूरा कवर होगा। अगर हम सिलेबस की बात करें तो पहले देखो, आज तो अपनी इंट्रोडक्टरी क्लास है, आज की इंट्रोडक्टरी क्लास में कुछ खास नहीं, कुछ आपको जो है हिस्ट्री से रिलेटेड चीज़ें बताई जाएंगी, फादर ऑफ entomology बताई जाएंगे, इस तरीके की चीज़ें हैं। इसके बाद हम यहाँ पर क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, ठीक है। तो इंसेक्ट्स क्लासिफिकेशन हम आ, कल पढ़ने वाले हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। क्लासिफिकेशन के बाद जब क्लासिफिकेशन पढ़ लेंगे उसके बाद आप पढ़ेंगे इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी, ठीक है। इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे कि इंसेक्ट में क्या-क्या जो है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं, किस तरीके से इंसेक्ट के आईज, लेग्स और विंग्स जो हैं वो डिजाइंड होते हैं। मॉर्फोलॉजी पढ़ने के बाद आप एनाटमी पढ़ेंगे। एनाटमी में आप पढ़ेंगे इंसेक्ट का डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये सब कैसे सिस्टम है, कैसे काम करते हैं, कौन से कौन से ऑर्गन्स इनमें हैं। और जब ये पूरा एनाटमी, मॉर्फोलॉजी और क्लासिफिकेशन हो जाएगा, फिर हम क्रॉप इंसेक्ट्स पर चलेंगे। डिफरेंट क्रॉप इंसेक्ट्स हम पढ़ेंगे, किस क्रॉप में कौन से इंसेक्ट्स आते हैं, किनका मेजर रोल है, कैसे इस इंसेक्ट को कंट्रोल किया जा सकता है और क्या इस इंसेक्ट के सिम्टम्स जो हैं क्रॉप में हमें देखे जाएंगे। उसके बाद हम पेस्टिसाइड्स के बारे में पढ़ेंगे, पेस्टिसाइड्स की कौन सी कौन सी फॉर्मुलेशंस होती हैं, कौन से पेस्टिसाइड्स पे रेड लेबल है, कौन से पेस्टिसाइड पे ग्रीन लेबल है, और पेस्टिसाइड्स की डोसेज हम जो है कैसे नापते हैं।
ठीक है। तो ये जो है आपका पूरा पेस्टिसाइड्स का जो पोर्शन है वो कवर करेंगे। उसके बाद स्टोर्ड पेस्ट कवर करेंगे, ठीक है। स्टोर्ड पेस्ट कवर करेंगे कि अगर हम अपने अनाज को स्टोर करके रखते हैं तो कौन से कौन से पेस्ट हैं जो उस पर अटैक कर सकते हैं और कैसे हम उस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। And last and not the least is non insect pest, जैसे कि कभी-कभी गाय आके आपका पूरा जो फसल है वो बर्बाद कर देती है, तो कभी-कभी जो है आपके, अ, जो नॉन इंसेक्ट हैं जैसे कि, अ, मॉलस्क फैमिली से जो बिलोंग करते हैं, आर्थ्रोपोड्स हैं, वो आकर आपकी फसल बर्बाद कर देते हैं, या चूहे आके आपकी फसल बर्बाद कर देते हैं, तो ये आपके नॉन इंसेक्ट पेस्ट होते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका जो है पूरा, अ, entomology का सिलेबस रहेगा। नहीं बच्चे, you will get be benefited if you are preparing for NET exam. NET exam के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप इन क्लासेस से बेनिफिट ज़रूर रहेंगे, लेकिन ये क्लासेस आपको पूरी 100% नेट एग्जामिनेशन के लिए नहीं है। These are for competitive exams, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हैं। तो इससे आप नेट की 100% प्रिपरेशन तो नहीं कर पाएंगे। वैसे भी क्योंकि मेरा स्पेशलाइजेशन जो है जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग में है, तो इसके लिए मैंने आप लोगों की स्पेशल क्लास शुरू की है जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग की। अगर आप नेट क्लियर करना चाहते हैं तो उसका बैच जो है वो शुरू किया है, उस बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं अगर genetics and NET, sorry genetics and plant breeding से नेट क्लियर करना है। This entomology classes for all the competitive exams but not for NET exam, क्योंकि नेट एग्जाम जो है मास्टर्स के बाद होता है। जब मास्टर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो उस, अ, सब्जेक्ट की नॉलेज जो है हमें और डीपर चाहिए होती है, तो हेल्प जरूर मिलेगी लेकिन कंप्लीट सिलेबस जो है यहाँ पर नहीं हो पाएगा, ठीक है। Very very good afternoon Vinay. चलो हाँ, बीएचओ के लिए कंप्लीट हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। तो इंसेक्ट जो वर्ड है, देखो मैंने आपको बताया था कि जो entomology वर्ड है वो एक ग्रीक वर्ड है, लेकिन इंसेक्ट जो वर्ड है इसकी रूट्स जो है ये लेटिन भाषा में है। तो लेटिन भाषा से ये इंसेक्ट वर्ड आया है, जबकि entomology वर्ड जो है वो ग्रीक भाषा से आया है। इंसेक्ट का मतलब होता है इंसेक्टेयर, जो शब्द लिया गया था, जो ओरिजिनल शब्द था वो था इंसेक्टेयर, और इंसेक्टेयर का मतलब होता है टू कट इनटू। जब आप डिक्शनरी खोलेंगे इंसेक्ट का मीनिंग देखेंगे तो इंसेक्ट का मीनिंग आपको हिंदी में कीट दिखाएगा, लेकिन जो इसका लिटरेट मीनिंग होता है वो दिखाएगा टू कट इनटू, यानी कि जिसको भागों में बांटा जा सके या जिसको काटा जा सके। क्योंकि इंसेक्ट की जो बॉडी होती है वो तीन भागों में बटी होती है, हेड, थोरैक्स एंड लेग्स, ठीक है। तो इंसेक्ट की जो पूरी बॉडी है वो तीन भागों में बटी हुई होती है और ये भाग काफी डिस्टिंक्ट होते हैं, एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं, आप पहचान सकते हैं। इसीलिए हम इंसेक्ट यानी कि टू कट इनटू, यानी कि जिसका पूरा बॉडी जो है तीन भागों में बटा हुआ है या कटा हुआ है, है ना। तो इसी से हमें जो इंसेक्टेयर वर्ड आया। अगर हम बात करें फादर ऑफ entomology की, तो किन्हें हम फादर ऑफ entomology कहते हैं? विलियम किर्बी को हम जो है फादर ऑफ entomology कहते हैं। ये विलियम किर्बी हैं और इन्हें जो है हम फादर ऑफ entomology के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो पोटेंशियल फ्रॉड का फोन आ रहा है, नहीं उठाते हैं।
है ना। फ्रॉड किसको करवाना है अपने साथ में। चलो नेक्स्ट हम बात करें अगर क्लासिफिकेशन की, दो हम कल जो है अपनी क्लासिफिकेशन कंप्लीट डिटेल में करने वाले हैं, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि इंसेक्ट का कौन सा फाइलम है। तो इंसेक्ट जो है आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग करते हैं, ठीक है बच्चे। डी एस एस बी के बैच में मैं नहीं हुई है, आपका बैच आपका फ-, पहले से स्टार्ट है, तो मैंने इसका नोटिफिकेशन भी इतना नहीं पढ़ा है। I am sorry, I do not have much knowledge about D triple S B, है ना। आप एक बार आकाश सर से कंफर्म कर लीजिएगा। Yes, so phylum of your insect, insect जो है आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग करता है, और आर्थ्रोपोडा फाइलम जो है एक बहुत ही बड़ा बिगेस्ट फाइलम है। जितने भी फाइलम है एनिमल किंगडम में उसमें सबसे बड़ा जो है आर्थ्रोपोडा ही है। आर्थ्रोपोडा में, अ, इसका अगर लिटरेट मीनिंग देखा जाए तो बिल्कुल इसका लिटरेट मीनिंग जो है सुप्रिया ने बता भी दिया है, जॉइंटेड लेग्स। जॉइंटेड लेग्स का मतलब क्या है? जिसके लेग्स यानी कि जिसके पैर जो है जॉइंटेड हैं, अलग-अलग सेगमेंट से जॉइंट होकर बने हैं, उन्हें हम आर्थ्रोपोडा कहते हैं। लेकिन आर्थ्रोपोडा में सिर्फ इंसेक्ट नहीं आते, इसमें बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं, जैसे कि स्पाइडर्स, मकड़ी जो आप देखते हैं ये भी आर्थ्रोपोडा में आता है, क्रैब भी आर्थ्रोपोडा में आता है, अ, कानखजूरा भी जो है आपके आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में आता है। तो आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में बहुत सारे नॉन इंसेक्ट्स भी आते हैं क्योंकि ये एक फाइलम है। आर्थ्रोपोडा के अंदर एक क्लास होता है, क्लास में आपका इंसेक्टा क्लास या हेक्सोपोडा क्लास आती है, वहां पर हम इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। यदि हम बात करें कि इंसेक्ट धरती पर कब आए थे, तो इंसेक्ट धरती पर 350 मिलियंस ईयर अगो देखे जा चुके हैं, है ना। तो 350 मिलियन ईयर्स अगो का मतलब क्या है? हमसे बहुत बहुत साल पहले आर्थ्रोपोड्स और इंसेक्ट्स इस धरती पर वास कर रहे हैं। तो ये धरती जो है हमारा घर बाद में है, इनका घर पहले है। तो इनको मारने से पहले एक बार सोच लिया कीजिए, है ना। सेकेंड थिंग इज, ये जब शुरू में आए थे, जब इनकी लाइफ स्टार्ट हुई थी, ये एक्वेटिक नेचर के थे। एक्वेटिक नेचर का मतलब क्या है? ये पानी में रहते थे, इनका जो हैबिटेट था वो पानी में था। लेकिन फिर इन्हें लगा नहीं भाई ऐसे मज़ा नहीं आ रहा है, है ना, ज़िंदगी में कुछ आ, और चाहिए, कुछ और इवॉल्व करना है। और फिर धीरे धीरे जो है ये टेरेस्ट्रियल भी हो गए। टेरेस्ट्रियल यानी कि ये धरती पर भी रहना इन्होंने शुरू किया। तो पहले देखा जाए तो एक्वेटिक है, विद इवोल्यूशन जो है इन्होंने धरती पर रहना शुरू किया। इसलिए आप बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट्स देखेंगे जिनके जो बेबीज़ हैं, यानी कि जब वो यंग एज में है, या कहें कि लैपिडोप्टेरा या लार्वा एज में है, लैपिडोप्टेरा नहीं होएगा सॉरी, लार्वा एज में है, तो वो सारे लार्वल एज में अक्सर एक्वेटिक होते हैं और जब एडल्ट होते हैं तब वो फ्लाई करने लगते हैं या टेरेस्ट्रियल हैबिट ज्वाइन कर लेते हैं। तो इनकी जो है habitual with the evolution change हुई है। अगर हम बात करें क्लास इंसेक्टा की, तो क्लास इंसेक्टा जो है ये आपकी हेक्सापोडा के नाम से भी जाना जाता है और इंसेक्टा के नाम से भी जाना जाता है। इंसेक्टा से तो हमें समझ आ रहा है इसमें इंसेक्ट है, लेकिन हेक्सापोडा में लगा कि बाद में हेक्सापोडा अच्छा नाम है। तो एक क्वेश्चन जो आपसे अक्सर पूछ लिया जाता है वो क्या पूछा जाता है, क्लास इंसेक्टा का एक स्पेसिफिक, एक स्पेसिफिक फीचर बताइए। देखिए इंसेक्ट में वैसे तो बहुत सारे फीचर्स हैं, क्लास तब तक चलेगी जब तक entomology खत्म नहीं हो जाती, ठीक है, जब तक आप नहीं कहते कि मैम entomology अब समझ में आने लग गई है तब तक क्लास चलेगी, ठीक है। सो, क्लास इंसेक्टा के बारे में हम बात कर रहे थे। क्लास इंसेक्टा को हेक्सापोडा भी कहा जाता है, लेकिन आपसे अक्सर क्वेश्चन जो पूछ लिया जाता है वो पूछ लिया जाता है कि क्लास इंसेक्टा का एक पर्टिकुलर फीचर बताइए, है ना, या फिर एक साइन फीचर बताइए। तो इसका पर्टिकुलर फीचर या साइन फीचर क्या है, हेक्सापोडा के नाम से आपको याद रखना है। Hexa means six, poda means legs, ठीक है। सो क्लास इंसेक्टा को हेक्सापोडा भी कहा जाता है, हेक्सापोडा। तो हेक्सा का मतलब होता है सिक्स और पोडा का मतलब होता है लेग्स, यानी कि जहां पर सिक्स लेग्स हैं, एक इंसेक्ट की हमेशा सिक्स लेग्स होती हैं। इसीलिए जो कान खजूरा है, क्योंकि उसके पास बहुत सारे लेग्स होते हैं, उसको मेलिपिडिस कहते हैं, तो उसको इंसेक्ट में काउंट नहीं करते हैं। ऐसे आप जैसे मेरे जैसे नॉर्मल लोग जो है उसको इंसेक्ट में ही काउंट करेंगे, लेकिन अब हम एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स हैं जो बिल्कुल डेली चलेगी three P M agriculture adda247 पर, ठीक है। क्लास इंसेक्टा या क्लास हेक्सापोडा में सिक्स लेग्स होते हैं और इसके फर्दर जो है बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं। In total we have 29 orders documented in class Insecta और हमें ये पूरे के पूरे 29 ऑर्डर्स भी नहीं पढ़ने हैं, हम इनमें से सिर्फ वो ऑर्डर्स पढ़ेंगे जिनमें ऐसे पेस्ट हैं जो कि एग्रीकल्चरल क्रॉप्स पर अटैक करते हैं, जैसे कि लैपिडोप्टेरा है या डिप्ट्रा है या आपके बग्स हैं, है ना। तो उनसे रिलेटेड क्लासेस जो हैं वही हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, सारी क्लासेस को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद ऑर्डर के बाद आपका फैमिली आएगा, फैमिली के बाद आपका जीनस आएगा, जीनस के बाद आपका स्पीशी आएगा, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन जो है हम कल करेंगे जी। Thank you so much star Educo. चलिए now some historical facts about the entomology. Entomology के कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स भी जो है हमें पता होने चाहिए, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। और वो कौन से कौन से एग्जाम्स हैं? सो फर्स्ट is uh, कि जो फोर्थ uh, सेंचुरी में एरिस्टोटल थे, इन्होंने इंसेक्ट्स uh, के बारे में कुछ स्टडीज़ किए, इंसेक्ट की एनाटमी जो है वो डिस्क्राइब कर पाए थे कि इंसेक्ट्स की एनाटमी कैसी होती है और उसका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे काम करता है, है ना। तो ये जो है पूरा का पूरा एरिस्टोटल ने फोर्थ सेंचुरी में इंसेक्ट एनाटमी पे काम करना शुरू किया था। हालांकि जबकि हम देखें एनाटमी बहुत बाद में आती है, पहले आती है इंसेक्ट का क्लासिफिकेशन, लेकिन इंसेक्ट का जो क्लासिफिकेशन है वो बहुत बाद में शुरू हुआ है, वो एटीन्थ सेंचुरी में जो है शुरू हुआ है, ठीक है।
Thank you so much farmer boy. एक और बात जो है इम्पॉर्टेंट, आपने सुश्रुत की कहानी जो है हिंदी में ज़रूर पढ़ी होगी, अपने टेंथ तक के किसी स्टैंडर्ड में आती है। तो पहले ना जब कट लगाते थे तो सीलने के लिए सुई धागे का इस्तेमाल नहीं किया जाता था जैसे कि आज डॉक्टर्स करते हैं। तब कट ऐसे ऑपरेशंस करने के बाद कट को सीलने के लिए, उस स्लिट को सीलने के लिए जो है आपके आंट्स का, इन बिग आंट्स का यूज़ किया जाता था, जिसको आप मकोड़ा बोलते हैं हिंदी में। इन बिग आंट्स को यूज़ किया जाता था। तो ये अपने जो बाइटिंग माउथ है उससे ऐसे क्लिंच करके बाइट करने की कोशिश करता था, तो वो दो जो आपके किनारे हैं स्किन के उसको ऐसे क्लिंच करके जोड़ देता था और फिर इसको ऊपर से काट दिया जाता था। ठीक है, मतलब ये जो हिस्सा है, पीछे का जो हिस्सा है, ये काट दिया जाएगा, सिर्फ इतना हिस्सा उसका जो है फेस वाला हिस्सा छोड़ दिया जाता था क्लिंच करके, और ऐसे जो है टाँके लगाए जाते थे। और धीरे धीरे क्योंकि बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, धीरे धीरे अपने आप डिग्रेड हो जाएगा एंड स्किन जो है वो जॉइंट हो जाएगी। ठीक है, तो काफी पहले से जो है हम इंसेक्ट्स का यूज करते आ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मॉडर्न क्लासिफिकेशन जो है शुरू हुआ एटीन्थ सेंचुरी में, जहाँ पर एक फ्रेंच बॉटनिस्ट थे जिनका बड़ा ही लंबा चौड़ा नाम है और मुझे प्रोनाउंस करना बिल्कुल भी नहीं आया टू बी ऑनेस्ट, तो I will not pronounce this name. इन्होंने छह वॉल्यूम्स की एक किताब लिखी थी और इनकी जो फर्स्ट वॉल्यूम है वो थी memoirs of servicing sorry serving as a history of insect, और ये जो किताब है ये 1734 में आई थी और इस किताब के बाद ही जो है इसका प्रॉपर क्लासिफिकेशन शुरू हुआ। क्लासिफिकेशन का नाम आएगा तो कार्लस लीनियस का नाम भी आएगा, क्योंकि कार्लस लीनियस ने ही इंसेक्ट क्लासिफिकेशन को या शुरू किया अपने सिस्टेमा नेचुराई में। और जब उन्होंने क्लासिफिकेशन शुरू किया था तो उन्होंने सेवन एट इंसेक्ट्स को जो है इंक्लूड किया था। आज हमारे पास बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं ना, जब सेवन एट ऑर्डर्स थे। So in the Carolus Linnaeus in system में Naturae in 10th edition applied the system of binomial nomenclature. Binomial nomenclature यानी कि जीनस और स्पीशी, दो uh, शब्दों से एक इन, uh, किसी भी चीज का साइंटिफिक नेम बनता है, to organise the classification of the insect species. ठीक है, तो तब जो है इंसेक्ट स्पीशी की क्लासिफिकेशन शुरू हुई। सिद्धार्थ वेरी वेरी नमस्ते जी। चलिए उसके बाद entomology इमर्ज हुआ एक डिस्टिंक्ट फील्ड कि भाई entomology को एक डिफरेंट फील्ड बनाते, डिफरेंट स्टडी का एक पूरा जो है सब्जेक्ट बनाएंगे। तो ये कहानी शुरू होती है इसकी नाइनटीन्थ सेंचुरी में, उन्नीस सौ सदी में। ठीक है, आ, इसके बाद जो है आपके ब्रिटिश एंटोमोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था जॉन कर्टिस। ब्रिटिश एंटोमोलॉजिस्ट थे जिनका नाम क्या था, जॉन कर्टिस। और ये जॉन कर्टिस ने ही जो है फाउंड किया entomological society in Paris and London. तो पेरिस और लंदन में एंटोमोलॉजिकल सोसाइटी की शुरुआत हुई नाइनटीन सेंचुरी में, और तभी जो है जॉन कर्टिस ने एक पोएम बुक भी लिखी थी। और ये सारा जो entomology के लिए एक इम्पॉर्टेंस दर्शा रहा था कि उसके लिए अलग सोसाइटी बन रही है, उसको as a subject, study subject अलग से उसको एक इम्पॉर्टेंस मिल रही है। उसी के बाद जो है इसमें ज़्यादातर रिसर्च और स्टडीज़ जो है वो शुरुआत हुई थी। जी, हर हर महादेव आदर्श। उसके बाद आते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट बुक्स जो एग्जाम्स में अक्सर हमसे पूछ ली जाती है। देखो जेनेटिक्स की अगर मैं बात करूं तो जेनेटिक्स में आपसे ना कोई किताबें विताबें नहीं पूछता है किसी भी एग्जाम में, लेकिन पैथोलॉजी और entomology में आपसे किताबें, सोसाइटीज़, वो कब डेवलप हुई, किसने डेवलप की, ये सारी चीज़ें अक्सर आपके पेपर में जो है पूछी जाती हैं, ठीक है। सो इन 1840 आपके एक राइटर थे रेव होप, जिन्होंने पब्लिश किया अपना paper entomology of Himalayas and India. ये पहली बुक थी जो कि हिमालयाज और इंडियन इंसेक्ट्स पर लिखी गई थी रेव होप के द्वारा नाइनटीन, अ, 1840 में। उसके बाद दूसरी आपकी बुक है इंडियन आंट्स, ठीक है। इंडियन आर्ट्स जो है डॉक्टर रुथने ने लिखी थी नाइनटीन नाइन, अ, सॉरी, 1893 में। हमेशा पता नहीं 19 क्यों, अ, जो है जबान पर रहता है। तो इंडियन आंट्स जो है ये डॉक्टर रुथने ने लिखा हमारे लिए नाइनटीन, अ, 1893 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। लॉयनल डी नाई, नाइसवेल है ना, नाइसवेल से याद रखिएगा, नाइस बंदा था, अच्छा बंदा था, ठीक है। और इस अच्छे बंदे को as a first entomologist hire किया था अंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो आपसे अगर एग्जाम में पूछा जाएगा who was the first entomologist appointed under government of India, so it was a nice well. अच्छे बंदे को ही हायर करेंगे, पहली बार करेंगे तो है ना, बुरे को कौन करेगा। तो नाइस वेल इनके नाम में ही आ जाता है और ये जो है फर्स्ट एंटोमोलॉजिस्ट अपॉइंट हुए थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। Then you have entomology division in IARI New Delhi, यानी कि इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट में entomology का एक अपना डिवीजन बना था 1937 में। इससे पहले एग्रीकल्चर में entomology का इतना इंपॉर्टेंस नहीं था। ऑन द होल जो हमने कहानी पढ़ी है, जो किताबें पढ़ी हैं, ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड नहीं थी, ये entomology से रिलेटेड थी। लेकिन डिवीजन बनने के बाद entomology जो है एग्रीकल्चर में भी उसे पहचान मिलने लगी, उसकी इंपॉर्टेंस जो है वो बढ़ने लगी, ठीक है। बच्चे क्लास का टाइम आपका 3 पी एम रहेगा, रोज 3 पी एम पर हम ये क्लासेस जो है शुरू करेंगे। Then in 1940, T.V. Ramakrishna Iyer wrote a book, Handbook of Economic Entomology for South India. ठीक है, इकोनॉमिक entomology में उन्होंने बेनिफिशियल इंसेक्ट्स के बारे में बात की कि क्या-क्या चीजें हैं जो हमें इंसेक्ट से बेनिफिट होती हैं, what are the economics we are carrying by the insect. Insect हमारे पॉलिनेशन में इतना काम आते हैं, इंसेक्ट हमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स देते हैं, गम्स देते हैं, आ, आ, आपका हनी देते हैं, तो वो सारे जो है आपके इकोनॉमिक entomology में बेनिफिशियल इंसेक्ट्स की बात हुई थी, ठीक है। उसके बाद 1963 में एक टेक्स्ट बुक आई जहां पर एग्रीकल्चरल entomology की फर्स्ट टाइम पूरी तरीके से बात की गई और वो एच एस प्रूथी ने लिखी थी, और क्योंकि ये इंडियन थे तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर जो है आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। एच एस प्रूथी जिन्होंने टेक्स्ट बुक लिखी agricultural entomology and he is the founder of entomological society of India in 1938। 1938 में एंटोमोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया बनी और इसमें एच एस प्रूथी जो है इसके फाउंडर थे, ठीक है। आई एम सॉरी रंजन, हो सकता है कि आपका रह गया होगा point, but I do try to notice all the comments. Okay, then your Insecticide Act, Insecticide Act came in 1968 but it was enforced in 1971, ठीक है। तो अगर पूछा है कि इंसेक्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड एक्ट कब आया था, तो it was 1968 but enforced 1971 में हुआ था। जी बीडी भाई, अपना नाम तो असली वाला रख के आया करो यार क्लास में तो, है ना, कम से कम। तो ये सारे हिस्टोरिकल फैक्ट्स जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हिस्टोरिकल फैक्ट्स और भी बहुत सारे हैं, किताबें खोलेंगे तो दो दो तीन तीन पेज भरे हुए हैं, but these are important one from your exam point of view, ठीक है। तो अब हमने पढ़ाई कर ली है, क्वेश्चन की बारी है। जो हमने पढ़ा है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं है, है ना जी। इंडियन entomology के फादर भी जो है प्रूथी जी को कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। तो चलिए यहाँ पर है आपका पहला question, who is credited with providing description of insect anatomy in fourth century. चौथी शताब्दी में इंसेक्ट एंटा सॉरी एनाटमी पर किन्होंने जो है डिस्क्रिप्शन दिया था? तो सबसे पहला हमारा पॉइंट यही था और वो थे एरिस्टोटल, ठीक है। क्या थे? एरिस्टोटल थे। तो मेरी बातें ध्यान से सुनी होंगी तभी अच्छे से जवाब दे पाओगे। तो मैं चाहती हूँ कि सारे बच्चे जो हैं अच्छे से अपने क्विज में पार्टिसिपेट करें। भाई अभी ताज़ा ताज़ा पढ़ा है, गजनी थोड़ी ना हो कि अभी पढ़ा और अभी भूल गए, है ना। तो सारे बच्चों को पार्टिसिपेट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा गलत होगा लेकिन सही तो पता चल ही जाएगा थोड़ी देर बाद, है ना। तो सबको पार्टिसिपेट करना है। चलिए next, when did modern insect classification begin? आधुनिक कीट वर्गीकरण कब से शुरू हुआ था? तो आधुनिक आधुनिक कीट वर्गीकरण जो है एटीन्थ सेंचुरी, 18वीं शताब्दी से शुरू हुआ था। उसके बाद ही जो है इस पर ज्यादा क्लासिफिकेशन बना, ठीक है जी। चलिए तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा B, eighteenth century. Next, who published the first volume of memoirs serving as a history of insect in 1734? 1734 में ये किताब जिसका टाइटल यहाँ पर लिखा हुआ है, ये किन्होंने लिखी है?
तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा फ्रेंच साइंटिस्ट थे जिनका बड़ा सा नाम था, मुझे भी याद नहीं होगा, आपको भी याद नहीं होगा, लेकिन देखने से मल्टीपल चॉइस में तो जरूर याद रह जाएगा, विच इज ऑप्शन ए। ठीक है, which is option A. Next, who applied the system of binomial nomenclature to organize the classification of insect? Insect के वर्गीकरण में ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किन्होंने दिया था? ये तो सबको पता होगा, ठीक है। हाँ, रेनी याद रख लेते हो क्योंकि पूरा तो वैसे भी याद नहीं होने वाला है ना। चलिए, तो ये थे हमारे कार्लस लीनस। भाई जहां भी क्लासिफिकेशन की बात होगी वहां कार्लस लीनस की बात होगी, है ना। तो कार्लस लीनस ने जो है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में इंसेक्ट्स को इंक्लूड करना शुरू किया था अपने टेंथ एडिशन में। ये भी याद रखिएगा, ये दसवां एडिशन था, पहला नहीं था। पहले वो बहुत चीज़ों का नोमेनक्लेचर कर चुके थे, लेकिन अपने टेंथ एडिशन में, दसवें एडिशन में जो है उन्होंने इंसेक्ट्स की क्लासिफिकेशन को उठाया, उनको इंक्लूड करना शुरू किया, ठीक है। Who published the paper Entomology of the Himalayas and India? किन्होंने ये पेपर पब्लिश किया था? Entomology of Himalayas and India. धन्यवाद बीड़ी भाई, <laughs> है ना, बीड़ू भाई हो गया ये, बीड़ी भाई सजा, बीड़ू भाई। चलिए, so it was given by Rev Hope, ठीक है। रेव होप ने हिमालयाज एंड इंडियन इंसेक्ट्स के ऊपर किताब लिखी थी, एक पेपर लिखा था, है ना। उसके बाद आता है who was appointed as first entomologist to the government of India. 1901 में भारत सरकार के पहले कीट विज्ञानी के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? ठीक है, तो यहाँ पर आपको लग सकता है कि भाई आ, भारत के पहले कीट विज्ञान थे तो कोई इंडियन नेम आएगा, और इंडियन नेम में अगर एच एस प्रूथी डाल दिया तो हो सकता है आप भूल के वहां पर एच एस प्रूथी पर ट्रिक लग, टिक लगा कर आ जाएंगे। बट याद रखिएगा पहले entomologist जो हैं जी जी Ramveer, very very good afternoon, वो हमारे कौन थे? नाइस वेल थे, है ना, नाइस पर्सन थे। तो नाइस पर्सन से हमें याद रखना है नाइस वेल, ठीक है, विच इज ऑप्शन बी, जो हमारा ऑप्शन बी है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। In which year was entomology division started in IARI New Delhi? Indian Agriculture Research Institute New Delhi में entomology का डिवीजन कब शुरू हुआ था? 1824, 1840, 1893 या फिर 1937? जी एग्रीकल्चर वाला, फिजिक्स वाला से इंस्पायर हो गए हो क्या एग्रीकल्चर वाला?
Good afternoon, good afternoon Aniket. चलिए, so it is option D 1937। चल, which phylum do insect belong to? कीट किस संघ से संबंधित हैं? मॉलस्का, आर्थ्रोपोडा, कोर्डाटा या एनिलिडा? किस फाइलम से इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं? तो इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं आर्थ्रोपोडा ऑर्डर से, विच इज जॉइंटेड लेग्स, जिसका मतलब क्या है? जॉइंटेड लेग्स। तो आर्थ्रोपोडा से इंसेक्ट बिलोंग करते हैं। मोलस्का से आपके स्नेल्स वगैरह जो होते हैं ये मोलस्क फैमिली से होते हैं अक्सर, ठीक है। चलिए, Who author, uh, authored the text book of agriculture entomology in 1963? 1963 में कृषि कीट विज्ञान पाठ्य पुस्तक किन्होंने लिखी थी? Text book of agricultural entomology किन्होंने लिखी थी? इससे पहले सबने entomology के बारे में लिखा है, इंसेक्ट्स के बारे में लिखा है, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस एग्रीकल्चर में क्या है या एग्रीकल्चर में कौन से इंसेक्ट्स हैं इनके बारे में नहीं लिखा। तो इसका जिक्र जो है सबसे पहले एच एस प्रूथी ने किया, जो कि एक इंडियन साइंटिस्ट थे, एग्रीकल्चरल entomology किताब में जो कि 1963 में आई थी। ईयर भी याद करने जरूरी है, ठीक है। 1963 में जो है आपकी ये किताब आई थी। In which year was the Insecticide Act was came? Insecticide Act Bharat सरकार द्वारा कीटनाशक अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था? इंसेक्टिसाइड एक्ट कब आया था? 1968, ठीक है, 1968। चलिए, तो ये होगा आपका option C. Which organization is located in Faridabad and is responsible for plant quarantine, plant and quarantine protection, plant protection and quarantine, sorry. ये कौन सा इंस्टीट्यूट है जो फरीदाबाद में लोकेटेड है? तो फरीदाबाद में हमारा कौन सा इंस्टीट्यूट लोकेटेड है? Directorate of plant protection and quarantine, ठीक है। प्लांट प्रोटेक्शन एंड क्वारंटाइन से रिलेटेड जो आपका इंस्टीट्यूट है वो फरी-, फरीदाबाद हरियाणा में स्थित है। Next question, which institute is located in Hapur UP speci-, uh, specialized in research and management related to grain storage?
हापुड़ यूपी में कौन सा इंस्टीट्यूट है? तो ये है आपका Indian Grain Storage Management and Research Institute, है ना। इसको फुल फॉर्म के उससे हम कहते हैं I G S M R I, ठीक है। Indian Grain Storage Management and Research Institute, ये जो है आपका हापुड़ यूपी में प्रेजेंट है। और तीसरा आपका आता है जो कि बैंगलोर में है, और बैंगलोर में कौन सा इंस्टीट्यूट है? बैंगलोर में कौन सा इंस्टीट्यूट है? National Bureau of Agricultural Insect Research, ठीक है, Resources, sorry, National Bureau of Agricultural Insect Resources, ये जो है आपका बैंगलोर में है, ठीक है। तो बैंगलोर में है आपका National Bureau of Insect Resources, resources जहां पर आ रहा है वो बैंगलोर में है। स्टोर्ड ग्रेन मैनेजमेंट जो है आपका यूपी में है, और क्वारंटाइन से रिलेटेड इंस्टीट्यूट जो है आपका फरीदाबाद में। इन तीनों में आप कंफ्यूज हो जाते हैं पेपर में, इसलिए मैंने तीनों बैक टू बैक दिए कि आप इनको याद रख सकें, ठीक है। तो चलिए आज जो है हमारी क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं, क्योंकि इंट्रोडक्टरी क्लास है जैसा कि मैंने आपको बताया, और इंट्रोडक्टरी क्लास को हम ज़्यादा डराते नहीं हैं बच्चों को, वरना बच्चे डर जाते हैं, right. These are your batches agriculture Mahapack, जिसमें बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी करें, जैसे कि UP triple S C, B H O, D triple S B, I B P S A F O, तो सबका अलग अलग बैच ना लेकर के आप एक एग्रीकल्चर महापैक में एनरोल कर सकते हैं। ibps afo का आपका नया बैच जो है ये ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थर्ड अप्रैल से शुरू होने जा रहा है, जहां पर आपके प्री और मेंस का ये कंप्लीट बैच है, and this is your UP triple S C batch. तो ये तीनों ही बैच जो है अपकमिंग बैच हैं जो अप्रैल में शुरू होने जा रहे हैं, ठीक है। तो इन सबको जो है आपको पढ़ना है तो और एनरोल करना है, तैयारी करनी है तो आप एनरोल कर सकते हैं। सभी जो है अड्डा 24/7 की वेबसाइट और एप्लीकेशन दोनों पर उपलब्ध हैं। Y four four eight A code लगा करके आप इनमें जो है एनरोल कर सकते हैं। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, कुछ लोग तो अपने आप रिव्यू दे रहे हैं, लेकिन सारे लोग दो भाई, क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी, नहीं लगी और नहीं लगी तो ये भी बता देना इम्प्रूव क्या करना है। We will be coming better for the next time, है ना, क्योंकि लर्निंग की कोई स्टेज नहीं होती, हमेशा हमें पीछे से बेटर करना होता है। तो जल्दी से सारे लोग बताओ कि सभी लोगों को क्लास जो है वो कैसी लगी, ठीक है। साथ ही साथ तब तक मैं आप लोगों को आपके बैचेस दिखा देती हूँ, है ना। आपने गूगल ओपन किया, गूगल ओपन करके अड्डा 24/7 चूज किया और अड्डा 24/7 चूज करके ऑल कोर्सेज में जाइए।
Agronomy ASRB NET अभी दिखा देती हूँ रामवीर मैं आपको यहाँ पर, मुझे उसका प्राइस याद नहीं है। Thank you so much. ठीक है, तो ये है आपका ऑल कोर्सेज। यहाँ से आपको एग्रीकल्चर चूज करना है। बहुत सारे ऑप्शंस एग्रीकल्चर के आ रहे हैं। This is agriculture Mahapack, IBPS AFO का नया batch, UPSSSC, Bihar BHO, ASRB NET. ASRB NET में आपको सारी जो है ब्रांचेस नहीं मिलेंगी, इसमें सिर्फ agronomy, fruit science, vegetable science and plant breeding, ये चार आपको जो है ASRB NET में मिलती हैं। क्योंकि रामवीर हमसे ASRB NET पूछ रहे हैं तो अभी हम जो है उनको ही बता देते हैं कि इसका क्या प्राइस है, क्योंकि सब में एनरोल करने का तरीका जो है सेम है। ठीक है, तो ये आपकी ASRB NET के चार बैचेस ही हैं बच्चे अभी, agronomy, vegetable science, fruit science and genetics plant breeding. क्योंकि नेट बहुत ही स्पेशलाइज्ड एग्जाम हो जाता है, तो जो भी पोस्ट ग्रेजुएट फैकल्टी हैं या नेट क्लियर कर चुके हैं, पीएचडी कर चुके हैं, वही इसको पढ़ा पाएंगे। तो इसलिए यही चार बैचेस जो अभी हमने शुरू किए हैं। ठीक है, तरीका एक ही है, क्लिक कीजिए इस बैच पर, बाय now पर क्लिक कीजिए। अच्छा, आपको एग्रोनॉमी का पूछना था तो एग्रोनॉमी खोलते हैं। सो uh, यहाँ पर जाइए एग्रीकल्चर ASRB NET and अरे ये आ गया, ये आपका एग्रोनॉमी का बैच है जिसमें कृष्णा सर पढ़ाएंगे। बाय now पर क्लिक किया, यहाँ पर टाइप कीजिए Y four four eight and apply कीजिए। सो फोर थ्री सिक्स नाइन का जो है ये आपका बैच है, जो एप्लीकेशन पर और भी कम हो जाएगा अगर आप एप्लीकेशन से एनरोल करेंगे। ठीक है रामवीर, बाकी entomology का अभी हम इसलिए शुरू नहीं कर सकते बच्चा कि I have not been post graduated in entomology. मैंने entomology से पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं किया, मैंने जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग से किया है। ठीक है, तो हम entomology का नेट जब शुरू करेंगे जब हमारे पास कोई होगा कभी फ्यूचर में जो entomology से एमएससी या पीएचडी कर चुका होगा, राइट। बाकी ये आपका एग्रोनॉमी का है, एग्रीकल्चर महापैक में आप एनरोल कर सकते हैं, सेम तरीका है, है ना। और इस तरीके से आप एग्रीकल्चर महापैक को देखेंगे। एग्रीकल्चर महापैक उनके लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, इसमें ICAR, CUET या ASRB जैसे एग्जाम्स कवर नहीं होते। हाँ, UPSSSC, BHO, D triple S B, IBPS AFO, इस तरीके के सारे एग्जाम्स आपको एग्रीकल्चर महापैक में मिलेंगे। ठीक है, सेम बाय now पर क्लिक करके कोड लगाइए Y four four eight, apply कर दीजिए, डिस्काउंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। इसमें आपको एप्लीकेशन से एनरोल करना है। It will be seven zero three nine का जो है आपका एग्रीकल्चर महापैक होगा, जिसमें पूरे एक साल की वैलिडिटी के साथ लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज और ई बुक्स सभी एक जगह आपको एक ही पैकेज में मिल जाता है। ठीक है, thank you so much guys.
बहुत मज़ा आया मुझे भी आप लोगों के साथ, आज फर्स्ट क्लास थी and you have been a wonderful audience और बहुत साथ भी दिया है आप लोगों ने मेरा। तो इसी तरीके से बस साथ देते जाइएगा और कारवां जो है बढ़ता चला जाएगा। कल मिलेंगे at the same time 3 PM only on agriculture adda247। तब तक स्माइल करते रहिए और ज़िंदगी को खुलकर जिए।